हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो आप सभी का स्वागत है एक न्यू वीडियो के अंदर। तो चलिए बिना देरी कर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। इस वीडियो के अंदर मैं एपिसोड एक से लेकर एपिसोड तीन तक की कहानी को एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो कहानी के स्टार्टिंग में हमें ह्यूमंस और यहाँ पे डेमन्स की जो लड़ाई है वो दिखाई जाती है। और हमारे जो डेमन्स होते हैं वो इमोर्टल होते हैं, जिसके कारण वो इंसानों के ऊपर काफ़ी जो है भारी पड़ रहे होते हैं। लेकिन इस लड़ाई का फैसला सिर्फ दो बंदों के बीच में होने वाला है और वो दोनों बंदे हैं हीरो और डेमन। और यहाँ पे हमारे डेमन लॉर्ड का नाम है वेल्डोर और जो हीरो का नाम है वो है ग्रामीण। और जिसके बाद इन दोनों की लड़ाई जो है स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पे वेल्डोर जो होता है हीरो के ऊपर हमला करता है, जो हीरो है वो पीछे हट जाता है, जिसके बाद हीरो जो होता है अपनी पावर को इकट्ठा करता है और साथ में जो वेल्डर होता है वो भी अपनी पावर को इकट्ठा करता है। फिर हमें एक धमाका देखने को मिलता है।
हीरो
हीरो ने अपनी पूरी पावर का इस्तेमाल कर लिया होता है, जिसकी वजह से वो जख्मी हो जाता है। लेकिन यहाँ पे जो डेमन लॉर्ड होता है वो हार चुका होता है। फिर डेमन लॉर्ड हीरो को कहता है कि तुमने फाइनली मुझे जो है हराई दिया, लेकिन मैं एक इमोर्टल हूँ और तुम सिंपल एक इंसान हो, तो आखिरकार मैं कैसे हार सकता हूँ? यहाँ तक कि मेरी पूरी सेना तुम्हारे सेना के ऊपर जो है भारी पड़ रही थी, लेकिन तब भी मैं हार गया।
जिस
इस पे हीरो बोलते कि देखो हमारे पास जो है ज़िंदगी है जिसके लिए हमें फाइटिंग करनी होती है, लेकिन तुम लोग इमोर्टल हो, तुम्हें जो है ज़िंदगी का कोई डर नहीं होता। लेकिन हम लोगों ने जन्म लिया है तो हम लोग मरेंगे ज़रूर, इसलिए हमें हमेशा डर बना रहता है।
जिसके
इसके कारण हम लोग यहाँ पे अपने आप को जो है ज़िंदा रखने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं और साथ में अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं ताकि हम लोग जल्दी मरे नहीं। जिसके बाद वेल्डोर जो होता है धूल में जो है मिट जाता है। फिर सदियां बीत जाती हैं और वेल्डोर फिर से जो है रिकानेट हो जाता है। तभी यहाँ पे एक लड़की आ जाती है और ये बोलती कि मैं सिक्स पिलर में से यहाँ पे एक पिलर हूँ जिसका नाम है मकीना, और मैं आपके जिंदा होने का यहाँ पे कब से इंतज़ार कर रही थी, आपको जिंदा होने में पूरे 500 साल लग गए। फिर वेल्डर उठ के खड़ा हो जाता है और ये बोलते कि चलो हमें जो है दोबारा से इस दुनिया के ऊपर जो है कब्जा करना है। जिस पे मकीना बोलती कि मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, जिस दुनिया पे हम लोग कब्जा करना चाहते थे वो दुनिया पहले ही ख़त्म हो चुकी है। असल में बहुत साल पहले यहाँ पे अर्थ और हमारी दुनिया आपस में टकरा गई और जिसके बाद यहाँ पे एक नई दुनिया का जन्म हुआ। अब हम लोग एक नई दुनिया के अंदर रहते हैं जहाँ पे इमोर्टल और जो इंसान है वो जो है साथ में रहते हैं। तभी डेमन लॉर्ड यहाँ की दुनिया को देख के बहुत ज़्यादा चौंक जाता है और ये कहता है कि सही में ये जो है नई दुनिया है, लेकिन चाहे ये कोई भी दुनिया हो मैं इसके ऊपर कब्जा करूँगा। और डेमन लॉर्ड यहाँ पे हमला करता है, लेकिन इसके हमले से ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता और यहाँ पे कोई भी बंदा इसके हमले से नहीं डरता। लेकिन जो पुलिस होती है वो आ जाती है, क्योंकि यहाँ पे बीच चौराहे में इस तरह का मैजिक इस्तेमाल करना बैन है। तो यहाँ पे जो मकीमा होती है वो जो होती है डेमन लॉर्ड को यहाँ से ले जा रही होती है, इससे पहले कि पुलिस इनको पकड़ ले। फिर डेमन लॉर्ड और मकीमा एक जगह पे बैठे होते हैं और वेल्डोर पूछता है कि वैसे हमारे जो सिक्स पिलर हैं वो कहाँ पे हैं, जिस पे मकीमा बोलती कि सारे के सारे मर गए, सिर्फ मैं ही बची हूँ। फिर वेल्डोर कहता है कि जो मागुलस है वो कहाँ पे है जो यहाँ पे ब्लड आर्ट का इस्तेमाल कर सकता था। अब ये नाम सुनते ही यहाँ पे मकीमा थोड़ी सी घबरा जाती है और ये कहती है कि मैं आपके लिए पानी लेके आती हूँ और ये भाग जाती है। तभी यहाँ पे जो वेल्डर होता है वो टीवी को देख रहा होता है, लेकिन एकदम से उसके सामने एक रोशनी दिखाई देती है और रोशनी एक लड़की के पास चली जाती है और एकदम से टीवी पे जो चैनल होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। तो यहाँ पे वेल्डर जो होता है लड़की के पास आता है और ये बोलते हैं कि तुमने ये जो है किया है ना। तो यहाँ पे लड़की बोलती कि आखिरकार तुम क्या बोलने की कोशिश कर रहे हो। वेल्डर बोलते कि मैंने यहाँ पे जो रोशनी है उनको जो है देख लिया था जो तुम्हारे पास जा रही हैं। लड़की बोलती कि आखिरकार तुम हो कौन, जिस पे वेल्डर बोलते कि मैं डेमन लॉर्ड वेल्डर हूँ। ये सुनने के बाद लड़की जो हंसना शुरू कर देती है। तभी वेल्डर बोलते क्या तुम मागलोस को जानती हो, तो लड़की बोलती कि हाँ, वहाँ पे जो तुम बड़ी बिल्डिंग देख रहे हो उसका सीईओ का नाम मागुलस ही है। तभी जो वेल्डर होता है वो यहाँ पे आ जाता है बिल्डिंग के अंदर। तभी एक लड़की पूछती कि आखिरकार आपको किससे मिलना है, तो वेल्डर बोलते कि मुझे मागुलस से मिलना है। लड़की बोलती कि चलिए मैं आपको ले चलती हूँ। फिर यहाँ पे वेल्डर जो होता है मागुलस के पास आ जाता है। मागुलस बोलते कि बहुत टाइम बाद मिले मेरे महाराज, बताइए कि आपको मुझसे क्या काम है। जिस पे वेल्डर बोलते कि मुझे इस दुनिया के ऊपर कब्जा करना है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम मेरा साथ दो। मागुलस बोलते क्या तुम पागल हो चुके हो, आखिरकार मैं तुम्हारा साथ क्यों दूंगा। तभी यहाँ पे जो वेल्डर होता है वो गुस्सा हो जाता है। तभी एक लड़की वेल्डर के ऊपर हमला कर देती है। मागुलस बोलते कि तुम शांत हो जाओ और तुम यहाँ से चली जाओ। फिर लड़की चली जाती है। यहाँ पे मागुलस बोलते कि देखो तुम अब इस दुनिया को कब्जा नहीं कर सकते हो क्योंकि ये दुनिया बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन चुकी है, तुम तो अपनी रक्षा भी नहीं कर सकते खुद। फिर मागुलस जो होता है यहाँ पे एक चीज़ को दिखाता है और ये बोलता है कि इस चीज़ का इस्तेमाल यहाँ पे लोग जो है मैजिक करने के लिए करते हैं और यहाँ पे इससे कोई मैजिक कर सकता है, लेकिन मैंने यहाँ पे इस चीज़ को तुम्हें जो है ध्यान रखते हुए बनाया था क्योंकि मुझे पता था कि तुम वापस आओगे, इसलिए मैंने यहाँ पे इस चीज़ को इस तरह बनाया था कि तुम इसका इस्तेमाल ना कर पाओ। जिसके बाद जो मागुलस होता है वो जो होता है हमला कर देता है और डेमन लॉर्ड नीचे गिर जाता है। तभी यहाँ पे डेमन लॉर्ड एक जगह पे गिरता है और उस जगह के जो बंदे होते हैं ये बोलते कि आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ पे जो है गिरने की, और ये लोग डेमन लॉर्ड को फिर से मार देते हैं और डेमन लॉर्ड को मारने के बाद ये कचरे में फेंक देते हैं। नेक्स्ट सीन में यहाँ पे जो माकिना होती है ये बोलती कि मुझे माफ़ कीजिएगा, मैंने आपको उसके बारे में नहीं बताया था। असल में जो मैगलस है उसने यहाँ पे हमें कब का छोड़ दिया है। जिस पर डेमन लॉर्ड बोलते कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, अगर तुम मुझे बता भी देती तभी मैं दोबारा चेक करने के लिए उसके पास ज़रूर जाता। नेक्स्ट सीन में जो माकी होती है वो जो होती है डेमन लॉर्ड को अपने घर पे ले आती है और ये बोलती कि मैं यहाँ पे रहती हूँ।
ये थोड़ा छोटा है लेकिन मुझे इसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। और जिसके बाद ये लोग सो जाते हैं। फिर हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे माकी को जो गांव वाले होते हैं वो जो होते हैं मार रहे होते हैं और इसको ज्वाला में फेंक देते हैं। लेकिन एकदम से यहाँ पे एक काली परछाई आती है और माकी को बचा लेती है और हमें पता चलता है कि ये कोई और नहीं जो डेमन लॉर्ड है वही है। डेमन लॉर्ड बोलते कि मैंने जो अफवाह है वो सुनी थी कि यहाँ पे एक जो इमोर्टल है, लेकिन तुम तो बहुत ज़्यादा सुंदर हो, क्या तुम मेरे साथ काम करना पसंद करोगी? हम लोग इस दुनिया पे कब्जा करेंगे। तभी नेक्स्ट सीन माकी की नींद खुल जाती है और ये जो है यहाँ पे किचन में चली जाती है। फिर माकी जो होती है डेमन लॉर्ड के लिए खाना बना देती है और खाना बना के ये डेमन लॉर्ड के पास आ जाती है और ये बोलती है खाना तैयार है। फिर डेमन लॉर्ड खाने को खाते हैं और ये कहते हैं काफ़ी अच्छा है। माकी को सुन के काफ़ी अच्छा लगता है।
है।
डेमन लॉर्ड बोलते हैं क्या तुम जानती हो कि जो यहाँ पे इमोर्टल है वो कहाँ पे रहते हैं? जिसपे माकी बोलती कि देखो हाल ही में बहुत सारे जो इमोर्टल है उनका यहाँ पे हंटिंग हुआ था, लेकिन कुछ इमोर्टल भागने में जो है कामयाब हो गए थे, तो वो जो है घर में रहते हैं। लेकिन मैं उनसे मिलने के लिए वहाँ पे गई थी लेकिन वहाँ पे कोई नहीं था, सिर्फ मुझे ये पर्ची मिली। नेक्स्ट सीन माकी और डेमन लॉर्ड यहाँ पे जो है डेमन लॉर्ड के कपड़े खरीदने के लिए आए होते हैं। माकी कहती कि मेरे पास थोड़े पैसे कम है इसलिए मैं यहाँ पे सस्ते कपड़े खरीद सकती हूँ। डेमन लॉर्ड बोलते कि तुम उसकी चिंता मत लो, पे काफ़ी ज़्यादा सुंदर हूँ तो मेरे पे यहाँ पे जो सस्ते कपड़े हैं वो भी जो है अच्छे लगेंगे।
मैं यहाँ
तभी माकी जो होती है अपने फैमिली को बुलाती है और फैमिली उसके लिए जो ड्रेस है वो जो है चूज़ कर देती है। डेमन लॉर्ड को भी ये ड्रेस काफ़ी अच्छी लगती है क्योंकि इसके ऊपर डेमन लॉर्ड लिखा होता है। फिर नेक्स्ट सीन में ये लोग खाना खा रहे होते हैं। डेमन लॉर्ड पूछते कि तुम ये बताओ कि आखिरकार तुम क्या फैमिली का इस्तेमाल कर सकती हो? तो ये बोलती कि हाँ, ये एक डिवाइस की तरह है और मैं यहाँ पे इससे जो मैजिक है उसका इस्तेमाल कर सकती हूँ और इसे सभी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर डेमन लॉर्ड जो होते हैं यहाँ पे इसको चेक करने लग जाते हैं और ये बोलते कि अच्छा मैं समझ गया, वैसे क्या इसका इस्तेमाल करने से तुम्हारी ज़िंदगी में कोई फ़र्क आया है? तो यहाँ पे माकी बोलते कि इसका इस्तेमाल करने से तुम रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं उनको बढ़िया सही से कर सकते हो। फिर खाना खाने के बाद डेमन लॉर्ड और माकी जो होते हैं दोबारा से अपने घर पे आ जाते हैं। तभी डेमन लॉर्ड रुक जाता है तो माकी कहती क्या हुआ? तो वोल्टर बोलते कि मुझे जो है काम करना होगा, जिसपे माकी बोलती कि आपको काम करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं यहाँ पे डबल काम करूँगी और हम दोनों खर्चा उठा लूँगी।
तो
डेमन लॉर्ड बोलते कि नहीं, मुझे जो है यहाँ पे काम करना होगा क्योंकि जो टाइम है वो चेंज हो गया है और मुझे भी टाइम के साथ बदलना होगा।
फिर
नेक्स्ट सीन में हम देखते कि यहाँ पे जो डेमन लॉर्ड होते हैं वो जैकेट पहन के बैठे होते हैं और उनके हाथ में एक मशीन होती है। फिर हमें पास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे माकी इनको ये मशीन देती है। शुरू में तो माकी कह रही होती कि मुझे आपके साथ चलना है। डेमन लॉर्ड बोलते कि देखो मेरे पास मेरा काम नहीं है तो मुझे अपना काम खुद ही ढूंढने दो और तुम अपने काम पे जाओ, मैं पूरी तरह से अभी जो है तुम पे ही डिपेंड हूँ। माकी कहती है ठीक है। फिर माकी कहती कि आप इस डिवाइस को ले जाइए, इसके अंदर थोड़े बहुत पैसे हैं, अगर आपको भूख लगे तो आप खा सकते हो और साथ ही अगर कोई दिक्कत हो तो आप मुझसे बात कर सकते हो। नेक्स्ट सीन में डेमन लॉर्ड बैठे होते हैं और कहते हैं कि आखिरकार मुझे काम कैसे मिलेगा, मैं इस जगह के बारे में कुछ नहीं जानता और मुझे जो है काम करना है। तभी डेमन लॉर्ड उठते हैं और कहते हैं कि मुझे काम चाहिए, क्या किसी के पास कुछ काम है?
तभी एक बंदा इनके पीछे आता है और ये बोलते हैं कि आखिरकार तुम ये क्या कर रहे हो, अगर तुम्हें काम ही चाहिए तो तुम जो है गिल कमीशन में जाओ और वहाँ से तुम्हें जो काम है वो मिल जाएगा और साथ में इस रेज्यूमे को भी जो है भर देना। नेक्स्ट में डेमन लॉर्ड जो होते हैं इंटरव्यू देने के लिए आ जाते हैं। यहाँ पे बंदा पूछता है कि तुमने इसके अंदर लिखा है कि तुम मिलिट्री को यहाँ पे जो है संभाल सकते हो।
हो।
डेमन लॉर्ड बोलते कि हाँ मैं मिलिट्री को संभाल सकता हूँ, मैंने बहुत समय पहले एक मिलिट्री को कंट्रोल किया था और हमने जो फाइटिंग है वो भी जो है जीत ली थी। तभी बंदा बोलता है कि तुमने लिखा है कि तुमने एक किंगडम के ऊपर रूल भी कर रखा है, जिस पे ये बोलता है कि हाँ मैंने यहाँ पे 500 साल पहले एक किंगडम के ऊपर रूल कर रखा है। तभी ये बंदा बोलता है कि मुझे माफ़ करना, लेकिन तुम्हारे लायक कोई जॉब नहीं है। फिर नेक्स्ट सीन में जो डेमन लॉर्ड होते हैं वो माकी के पास आ जाते हैं और ये बोलते हैं कि मुझे माफ़ कर देना माकी, मैं जॉब नहीं ढूंढ पाया, लेकिन क्या तुम्हारे पास कोई एडवाइज़र है जो मुझे यहाँ पे जॉब दिला सके। माकी बोलती कि हाँ ऐसी एक लड़की है तो सही। तो यहाँ पे डेमन लॉर्ड बोलते कि अच्छा तुमने जो यहाँ पे दोस्त बना ली है। माकी बोलते कि उसे दोस्त नहीं कह सकते, लेकिन हम दोनों ने साथ में खाना खाया है, साथ में शॉपिंग की है और साथ में सोए भी हैं। डेमन लॉर्ड बोलते कि उसे जो फ्रेंड ही कहते हैं। फिर माकी जो होती है अपने फ्रेंड को बुलाती है और इसकी फ्रेंड बोलती कि मुझे माफ़ करना, मैं लेट हो गई।
तभी
तभी लड़की डेमन लॉर्ड को देखती है और डेमन लॉर्ड लड़की को देखता है और ये दोनों एक दूसरे को पहचान लेते हैं। माकी बोलती क्या तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो? तो यहाँ पे लड़की बोलती कि हाँ ये जो है मेरे ऊपर लाइन मार रहा था। तो माकी बोलती कि मुझे पता है कि तुम झूठ बोल रही हो। तभी लड़की बोलती कि अच्छा तुम सही में डेमन लॉर्ड हो, मुझे लगा तुम मजाक कर रहे हो। असल में माकी भी मुझे कब से कह रही थी कि यहाँ पे जो लॉर्ड वेलरोर है वो जो है जिंदा होने वाले हैं और ये जो है बहुत खुश थी। तभी माकी कहती क्या तुम्हारे पास वेल्डोर के लिए कुछ काम है, क्योंकि यहाँ पे इनको कोई काम नहीं दे रहा है, क्योंकि इनके पास जो फैमिलियर है वो नहीं है। माकी कहती कि इसके पास कोई एक्सपीरियंस भी नहीं है, इसका मतलब है कुछ करना होगा, लेकिन ये सुंदर है। तभी ये जो है टीवी को देखती है और ये कहती है कि तुम्हारे लिए काम मिल गया। फिर नेक्स्ट सीन में हम वेल्डर को भी टीवी पे देख पाते हैं। अब दोस्तों यहीं पे ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। उम्मीद है कि आपको ये एपिसोड अच्छा लगा होगा। अगर एपिसोड अच्छा लगा है तो नीचे comment कीजिए ताकि मैं सीरीज़ को कंटिन्यू कर पाऊँ। चलिए ठीक है, अब मिलता हूँ अगले एपिसोड के अंदर। जब तक के लिए बाय बाय।